मेश राशिवालों दोस्तों क्योंकि इस खुश्खबरी के लिए आपने बहुत ज्यादा परीक्षाएं दी है और जब यह खुश्खबरी आपको मिल रहा है तो दोस्तों जोखिम आपको बिल्कुल भी नहीं उठाना है कुछ महत्वपूर्ण बात और महत्वपूर्ण सावधानी आपको अपन कोई चोटी मोटी खुश्खबरी नहीं है यह आपको रातों की नींद और दिन का चैन भी उड़ा देगी यकीन मानिये दोस्तों लाखों में एक इनसान होता है जिनको ऐसा खुशखबरी मिलता है जी हाँ दोस्तों आपका किस्मत आप चमकने वाला है क्योंकि दोस्तों अपने अपने मेहनत से अपने किस्मत को चमकाया है और जो भी इनसान अपने जीवन में मेहनत करता है, भले ही उनके जीवन में थोड़ा सा कश्ट आता है, दुख और दर्द आता है, लेकिन भगवान उसके जीवन में कभी भी गलत और बुरा नहीं होने देते हैं। कि दोस्तों जैसे आपने अपने जीवन में पिछले समय मेहनत किया है उसी प्रकार, दोस्तों जब फल आपको मिलने वाला है तो इस फल का भी आपको सही तरीके से अपने जीवन में उपयोग करना है। जो आपके लिए सबसे ज्यादा भाग्यशाली है। चाहे आपके सामने कोई भी वीडियो किया ना आजाए। लेकिन दोस्तों सबसे पहले आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है तभी जाकर दूसरे वीडियो को देखना है। दोस्तों ऐसा वीडियो जीवन में एक ही बार बनता है। आने वाले अगले 48 घंटे का समय मिलने वाले हैं। दोस्तों एक कर्मशील और मेहनत करने वाले इनसान को और क्या चाहिए। पहले वह जो मेहनत करता है उसका उचित परिणाम मिल जाए। और जो दुश्मन उसके रास्ते में कांटा खड़े करते हैं वह कांटा साफ हो जाए। तो दोस्तों अब आपका वह इच्छा भी पूरा होने वाला है। अब आपका दुश्मन आपके रास्ते से हटने वाले हैं और आपके दुश्मनों को पापों का सजा मिलने वाला है प्यारे दोस्तों घर परिवार में बहुत बड़ा भूकम पाने वाला है क्योंकि प्यारे दोस्तों आपका दुश्मन ने बहुत गलत कार्य किया है आपका दुश्मन नहीं बहुत बुरा-बुरा काम किया है जिसका सजा अब दुश्मन को मिलने वाला है और आप आने वाले समय में राजा बनने वाले हैं जी हाँ प्यारे दोस्तों आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं आने वाले अगले 48 घंटे के अंदर आप राजा बन जाएंगे इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ लेकिन प्यारे दोस्तों इस जिआतिश कार्यक्रम को शुरु से लेकर आखरी तक आपको देखना होगा प्यारे दोस्तों, यह जोतिश कार्यक्रम आपका पूरा जिंदगी बदल कर रख देगा इसलिए इस जोतिश कार्यक्रम को बिलकुल भी मिस मत करना प्यारे दोस्तों दुश्मन तुम्हारे पैरों में गिरेंगे इतनी बड़ी कामयाबी आपके हाथ लगेगी प्यारे दोस्तों दुश्मन ने बहुत कर लिया मनमानी अब दुश्मन का मनमानी नहीं चलेगा अब दुश्मन को सजा मिलेगा दुश्मन के साथ तीन विचित्र घटना होगा जी हाँ प्यारे दोस्तों एक साथ तीन विचित्र घटना दुश्मन के साथ होने वाला है और आपको बहुत बड़ी खुश्खबरी मिलने वाला है क्योंकि प्यारे दोस्तों आपके उपर ये एक देवता महर्बान हो चुका है प्यारे दोस्तों आपको बता दें ये एक देवता आपके घर में आते रहता है तो प्यारे दोस्तों, आखरी है, देवता कौन है, क्यों? ये देवता आपके घर में आते जाते रहता है, ये देवता आपसे क्या चाहता है? इसके बारे में संपून जानकारी विस्तार से आपको बताएंगे. प्यारे दोस्तों आपको बता दें अगले 48 घंटे के अंदर आपके जीवन में बहुत बड़ा सुनामी आने वाला है जी हाँ प्यारे दोस्तों आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं अगले 48 घंटे के अंदर खुशियों की सुनामी आपके घर में आने वाला है प्यारे दोस्तों खुश खबरी सुनकर पूरा परिवार खुशी से नाचने लगेंगे आपका पूरा परिवार खुशी से गदगद हो जाएंगे प्यारे दोस्तों आपको बता दें एक साथ कई भयानक घटना आपके जीवन में होने वाला है तो प्यारे दोस्तों, आखिर आपके जीवन में कौन-कौन सा बड़ा भयानक घटना होने वाला है, कौन-कौन से चमतकार आपके जीवन में होने वाला है, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताएंगे लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ अगर अभी तक आप लोग इस जोतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं तो इस जोतिश कार्यक्रम को लाइक जरूर कर दें साथ ही प्यारे दोस्तों इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी व्यक्ति भगवान भोले नात का सच्चे भक्त इस जोतिश कार्यक्रम को देख रहे हैं वे सभी लोग नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें महादेव जी के आशीरवात से आपका हर एक सपना पूरा हो जाएगा प्यारे दोस्तों आपको बता देदो बड़ी शक्ती कल आपके घर आ रहे हैं जी हाँ प्यारे दोस्तों, कल दो बड़ी शक्ति आपके घर में प्रवेश करने वाली है। प्यारे दोस्तों, ये दोनों शक्तियां मिलकर आपका किस्मत का द्वार खोल देंगे। अब आप बिना कुछ किये गणपती बनेंगे। आपका पड़ोसी देखकर हैरान हो जाएगा। इतना धन बरसेगा कि साथ जन्मों तक बैठ कर खाओगे। फिर भी खत्म नहीं होगा प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अगले 48 घंटे के अंदर आपके जीवन में एक सुन्दर स्त्री का भी आगमन होने वाला है। इस स्त्री का दामन कभी मत छोड़ना, अगले 48 घंटे के अंदर एक स्त्री आपके जीवन में आने वाली है। इस स्त्री का हाथ कभी मत छ आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुन्दर हो जाएगा। कुंडली में विराजमान रहेंगे। इसलिए प्यारे दोस्तों अगले 48 घंटे का समय आपके लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण रहने वाला है। यह एक कीमती चीज आपको हर हाल में मिलकर रहेगा। इसलिए प्यारे दोस्तों यह कीमती चीज हर हाल में आपको मिलकर रहेगा और आपका जिंदगी बदल जाएगा। आप रंग से राजा बन जाएंगे। यूँ कहें तो अब आप करोडपती बनने वाले हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों ज्योतिश कार्यक्रम की शुरुआत में हमने आप से कहा था कि पूरे एक सौ किलो मिठाई बांटना पड़ेगा। क्योंकि प्यारे दोस्तों जब किसी व्यक्ति को अचानक इतनी बड़ी खुशखबरी मिलता है तो वह व्यक्ती खुशी से पूरे गाव मोहले में मिठाई बांटता है। पूरे गाव मोहले के लोगों का मुह मीठा कराता है, तो जाहिर सी बात है, इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगा, तो आप भी पूरे गाव मोहले में मिठाई बांटेंगे। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आपके जीवन में एक साथ तीन बड़ा भयंकर घटना होने वाला है। समय रहते हो, जाइए सावधान, वरना प्यारे दोस्तों, बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आपके पास समय बहुत कम है और अनर्थ बहुत बड़ा होने वाला है, बहुत बड़ा कांड होने वाला है, सुनकर आपका होश ओड़ जाएगा। बड़ा घटना घटित होगा और यह घटना आपका आँखों के सामने होने वाला है, आप अपने आँखों से इस घटना को देखेंगे। प्यारे दोस्तों, सिर्फ 48 घंटे के अंदर यह सब होने वाला है। इसलिए जियोतिश कार्यक्रम को बिलकुल भी स्किप मत करना प्या प्यारे दोस्तों, कल युग में पहली बार इतना बड़ा और भयानक अनर्थ होने वाला है। ऐसा भयानक घटना अभी तक नहीं हुआ था। जो भयानक घटना आपके साथ घटित होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, पाप का घड़ा भर चुका है और आ पिछले समय अवधी में, पिछले जन्म में आप बहुत सारे पुन्य का काम किये हैं, जिसका परिणाम स्वरूप इस जीवन काल में आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, इतना बड़ा चमतकार अब आपके जीवन में होने जा रहा है। आपने बहुत संघर्ष किया है, अपने जीवन में बहुत ज्यादा कठिनाईयों का भी सामना किये, लेकिन अब समय बदल चुका है। अब आप राजाओं जैसा जीवन जीने वाले हैं, यह मैं आपको गारंटी देता हूँ। प्यारे दोस्तों, आपको जानकर बहुत हैरानी होगा, कि आपके उपर एक साथ ग्यारह देवी देवता महरबान हो चुके हैं। प्यारे दोस्तों, ग्यारह देवी देवताओं का आशीरवाद आपके उपर पढ़ चुका है, इसलिए आपका कुंडली में कुछ ऐसा बदलाव होने वाला है कि आप अपने मोहले का सबसे अमीर इंसान बन जाओगे, आप अपने मोहले का सबसे शक्तिशाली इंसान बन ज जाओगे, बस आपको ज्योतिश कार्यक्रम शुरू से लेकर आखिरी तक देखना है, यह ज्योतिश कार्यक्रम नहीं आपके लिए वर्दान है, प्यारे दोस्तों, चारों तरफ से आपको खुश्खबरी का कॉल आएगा, प्यारे दोस्तों, जिस चीज के लिए आप सालों का ध्यान रखना होगा, कुछ विशेश सावधानी आपको बरतनी होगी, जो आगे ज्योतिश कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं, साथ ही प्यारे दोस्तों, आपको यह दो गलती भूल से भी नहीं करना है, जो आगे इस ज्योतिश कार्यक्रम में आपको बताने वाले ह तो प्यारे दोस्तों आखिर ऐसी कौन सी गलती है जो आपको नहीं करना है ऐसी कौन सी बातें है जो आपको ध्यान में रखना चाहिए आए इसके बारे में सम्पून जानकारी विस्तार से आपको बताने का प्रयास करते हैं प्यारे दोस्तों, जैसे कि हम सभी को पता है कि जीवन में हम लोग जितना अच्छा काम करेंगे, जितना पुन्य का काम करेंगे, उतना ही ज्यादा हमारे जीवन में खुश हाली आएगी, और जितना ज्यादा हम लोग गलत काम करेंगे, उतना ही ज्यादा हम लोगों को शास्त्रों में मीट मचली का सेवन करने से मना किया गया है, लेकिन फिर भी लोग मीट मचली का सेवन करते हैं, जो कि बहुत गलत है। जो व्यक्ति ऐसा करता है, उनके जीवन में बहुत सारी परेशानियां आने लगता है। इसलिए प्यारे दोस्तों मीट मचली का कभी भी सेवन मत करना। आपका नाम का परचा निकल चुका है और एक साथ आपका नाम का तीन परचा निकला है, जिसे देखकर बागेश्वर बाबा खुद हैरान है कि आखिर एक साथ एक इनसान का तीन परचा कैसे निकल सकता है। और इन तीनों परचे में जो लिखा हुआ निकला है, उसके बार पर्चे में निकला है। पूरा ज्योतिश कार्यक्रम आखिरी तक देखना। ज्योतिश कार्यक्रम को बिल्कुल भी मिसमत करना। वरना प्यारे दोस्तों, बहुत बड़ा परेशानी में आप फंस जाएंगे। प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे का समय आपके लिए बहुत खतरनाक समय है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे तक आपको बहुत ज्यादा सावधान रहना होगा। नहीं तो प्यारे दोस्तों, आपका मृत्यू निश्चित है। आपको कोई नहीं बचा पाएगा और आपका पूरा परिवार बरबाद हो जाएगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगर आप अपना परिवार का सलामती चाहते हैं, अपना जान का रक्षा करना चाहते हैं, तो इस ज्योतिश कार्यकरम को पूरा अंत तक देखना और यह दो गलती भूल से भी मत करना। जो आगे इस ज्योतिश कार्यकरम में आपको बताने वाले हैं, अगर यह दो गलतीयां अगले 48 घंटे के अंदर आप करते हैं, तो आपका जिंदगी पूरी तरह से बरबाद हो जाएगा, आपका जिंदगी मिट्टी में मिल जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे तक आपको कौन-कौन सी गलती नहीं करना है, कौन-कौन सी बातों का विशेश ध्यान रखना है, इन सभी के बारे में संपून जानकारी, विस्तार से इस जोतिश कार्यकरम में आपको बताने वाले हैं, साथ ही, प्यारे दोस्तों, आ आपका दैनिक जीवन में कौन-कौन सा परिवर्तन देखने को मिलेगा, आपका लव लाइफ कैसा रहेगा, आपका प्रेम संबंध कैसा रहेगा, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, शादी शुदा लोगों के लिए प्रेमी जोडों के लिए, जो लोग सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए अगले 48 घंटे का समय कैसा रहने वाला है इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आप आपको बताने वाले हैं इसलिए प्यारे दोस्तों जियोतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना प्यारे दोस्तों सब अगले 48 घंटे तक आपको बहुत ज्यादा खुशी होने वाला है अगले 48 घंटे का समय आपके लिए खुशियों का समय रहने वाला है प्यारे दोस्तों अगले 48 घंटे के अंदर आपके साथ कुछ बड़ा भय भयंकर होने वाला है बाला जी महाराज के आशीरवात से आप आपका जीवन में चार चांद लगने वाला है जी हेलो प्यारे दोस्तों आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं आपको सिर्फ यह दो गलतियां करने से बचना होगा फिर देखना बाला जी महाराज के कृपा से आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा आपका जीवन में और जब भगवान किसी व्यक्ति पर महरबान होता है तो उसे चप पर फाड के खुशियां देता है और ऐसा ही अब आपके साथ होने वाला है अब आपका घर धन दौलत से भर जाएगा आपके घर में किसी भी चीज की कमी नहीं होगा बस आपको अगले 48 घंटे तक यह दो गलतियां करने से बचाना है नमबर एक अगर आप मांस मदिरा का सेवन करते हैं तो कृपया करके अगले 48 घंटे तक आप मांस मदिरा का सेवन करना बंद कर दें क्योंकि प्यारे दोस्तों अगले 48 घंटे के अंदर आपके घर आंगन में बजरंग बली का चरण पढ़ने व जाते हैं और उनका जीवन में कभी भी बदलाव लेकर नहीं आते हैं। कभी भी उनके जीवन में चमतकार नहीं करते हैं। तो अगले 48 गंटे तक मांच मदिरा का सेवन ना करें। दूसरा गलती जो आपको नहीं करना है। प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे के अंदर आपके द्वार पर एक साधू महात्मा का रूप लेकर आपके घर देवों का देव महादेव जी आने वाले हैं। करने से महादेव जी आपसे क्रोधित हो जाएंगे तथा आपका जीवन नरक का सम्मान हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखना। प्यारे दोस्तों, अगर आप यह दो गलतियां नहीं करते हैं, तो आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। आपको किस्मत सूरज की तर अगर आप करते हैं, तो आपका जिंदगी नरक के सम्मान हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, तैयार हो जाओ, क्योंकि आपके जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति है, जो आपकी खुशियों में आग लगाने का प्रयास कर रहा है। प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे में बहुत बड़ा भयंकर कांड होने वाला है प्यारे दोस्तों, सिर्फ 48 घंटे में बहुत बड़ा बवाल मचाने वाला है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, भगवान शनिदेव महराज का गुस्सा फूट चुका है, इसलिए प्यारे दोस्तों, अब भगवान शनिदेव महराज के आश जी हाँ प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, राहु केतू आपके लिए बहुत बड़ी परेशानी खड़ा कर सकता है। साथ ही प्यारे दोस्तों, मंगल ग्रह आपका राश्य में विराज़मान है, जो आपके लिए बड़ी मुसीबत का संकेत दे रहा है। इसलिए प्यारे दोस्तों, इस समय आबादी में राहु केतू और मंगल ग्रह से आपको बचना होगा। इन तीनो ग्रहों से आपको तो जिन्दगी भर आपको रोना पड़ेगा। मेरे प्यारे मित्रों, अगले 48 घंटे के अंदर एक बहुत बड़ा जूट से परदा उठने वाला है। जो आज इस ज्योतिश कार्यक्रम के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, ये जूट आपका भी आँखें खोल के रख देगा। आपका शरीर कापने लगेगा। जी हाँ प्यारे दोस्तों, आप बिलकुल सही सुन रहे हैं। क्योंकि प्यारे दोस्तों, आज तक आप बहुत बड़े भ्रम में जी रहे थे। और ये राजय आपके अपनों के बीच ही छुपा हुआ था। लेकिन आप इस बात से पूरी तरह से अंजान हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। क्योंकि प्यारे दोस्तों, बहुत बड़ा जूट से परदा अब उठने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें। आज का जोतिश कार्यक्रम बहुत खास और महत्पपून है। इस जोतिश कार्यक्रम के माध्यम से एक-एक सच्चाई, विस्तार से आपको बताने वाले हैं। साथ ही प्यारे दोस्तों, आपको कुछ सावधानी भी बताएंगे, एक-दो उपाय भी बताएंगे। इसलिए प्यारे दोस्तों, जोतिश कार्यक्रम को बिलकुल भी स्किप मत करना, जोतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना, आज का जोतिश कार्यक्रम बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तीन बड़ा और भयानक घटना होने वाला है। आज नहीं तो कल मेरा भी जीवन में खुशहाली आएगी, भगवान के आशीरवाद से मेरा भी जीवन में बदलाव होगा। ऐसा आप आस लगाए बैठे हैं। तो प्यारे दोस्तों आपको बता दें, आपका जीवन में बदलाव तो होगा, लेकिन उससे पहले आपको इन तीन बड़ी घटनाओं से सामना करना पड़ेगा। जी हाँ प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, आपके जीवन में यह तीन बड़ी घटनाओं होने वाला है, इन तीनों बड़ी घटनाओं से आपको सामना करना होगा। भगवान पर आपको बिल्कुल भी अंगुली नहीं उठाना है, भगवान पर अंगुली नहीं उठाने का मतलब यह है कि आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहना है कि भगवान हमारा सुनते ही नहीं है, भगवान हमारे उपर कभी कृपा करते ही नहीं है, मुझे तो ऐसा प्यारे दोस्तों, ज्योतिश कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ, अगर अभी तक आप लोग इस ज्योतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किये हैं, तो इस ज्योतिश कार्यक्रम को एक लाइक जरूर कर और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से बिना संकोच किये हर हर महादेव जय बाबा भोलेनाथ अवश्य लिखें। दोस्तों आपको बता दें ये खुश्खबरी धन की देवी माता लक्षमी की कृपा से आपको प्राप्त होने वाला है। इसलिए प्यारे दोस्तों इस कीमती चीज के बारे में किसी को कुछ मत बताना। इस कीमती चीज को हमेशा छुपा कर रखना। ये कीमती चीज आपका जीवन बदल कर रख देगा। प्यारे दोस्तों आपको बता दें। धन की देवी माता लक्षमी की कृपा से आपको एक छोटा डायमंड का टुकडा मिलेगा। जिसे हम लोग हीरा भी बोलते हैं। प्यारे दोस्तों ये एक डायमंड का टुकडा आपका जिन्दगी बदल कर रख देगा। क्योंकि प्यारे दोस्तों ये डायमंड पूरे अठारह करोड का है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अब आपका जीवन पहले जैसा बिलकुल भी नहीं रहेगा। धन की देवी माता, लक्षमी की कृपा से आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुन्दर हो जाएगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ। प्यारे दोस्तों, अगर यह भविश्यवानी कोई गलत साबित कर देगा, तो उसी में तीस लाख का इनाम दूँगा। यह मैं आज इस ज्योतिश कारेक्रम के माध्यम से घोशना करता हूँ। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें। आपका कुंडली में बहुत बड़ा भयंकर योग का निर्मान हो चुका है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे के अंदर बहुत बड़ा बवाल होने वाला है। सुनकर आप खुशी से गदगद हो जाएंगे। सुनकर आप खुशी से नाचने लगेंगे। भी नहीं किये होंगे, वह चीज भी अब आपको मिलने वाला है। क्योंकि प्यारे दोस्तों, सितार एक ग्रह गोचर आपके पक्ष में बना हुआ है। साथ ही प्यारे दोस्तों, मंगल ग्रह का भी आपको भरपूर साथ मिल रहा है। और जब किसी व्यक्ति को इन ग्रहों का साथ मिलता है, तो वह व्यक्ति दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करता है, और ऐसा ही कुछ अब आपके साथ होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अब जो समय का निर्मान आपके लिए हुआ है, ऐसा समय का निर्मान अगले 10 साल तक नहीं होगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, इस समय को बरबाद मत करना। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अगर आप इस समय का सही से उपयोग कर लेंगे, तो आपका पूरा जिंदगी बदल जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपको बतादा, आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा दुख तकलीफ जहले हैं, बहुत ज्यादा परेशानी जहले हैं, लेकिन प्यारे दोस्तों, अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, वक्त और हालात दोनों अब बदलने वाला है, बस आपको इस जोतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना होगा, इस जोतिश कार्यक्रम को बिलकुल भी मिसमत करना प्यारे दोस्तों, ऐसा जोतिश कार्यक्रम बार बार नहीं बनता है, इसल पढ़ने वाला है। प्यारे दोस्तों जयोतिश कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ। अगर अभी तक आप लोग इस जयोतिश कार्यक्रम को लाइक करें। और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से हर हर महादेव जी बाबा भोले नात अवश्य लिखें। बाबा भोले नात का आशीरवाद हमेशा आपके उपर बना रहेगा। इसी के साथ प्यारे दोस्तों आप से एक और महत्वपून बात करना चाहता हूँ। प्यारे दोस्तों रोजाना आपके लिए राशि इतना महत्यपूर्ण जानकारी आपको मुफ्त में बताने का काम करते हैं तो कम से कम आप चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे इस चैनल के साथ जुड़ जाए आईए प्यारे दोस्तों, बात करते हैं अगले 48 घंटे के अंदर आपके जीवन में कौन-कौन सा बड़ा बदलाव होने वाला है प्यारे दोस्तों आपका जीवन में अब जो बड़ा बदलाव होगा सुनकर आप खुशी से उचल पड़ेंगे बस अगले 48 घंटे तक यह कुछ महत्वपूर्ण बातों को ध्यान में रखना है जी हाँ प्यारे दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण बातें आपको इस जियोतिश कार्यक्रम में बताएंगे जो आपको ध्यान में रखना होगा प्यारे दोस्तों, इस जियोतिश कार्यक्रम में आपका जीवन का एक एक जानकारी सौ प्रतिशत सटीक बताने वाले हैं। इस जियोतिश कार्यक्रम को अंत तक देखने से आपकी टूटी फूटी किस्मत चमकने लगेगी और आपका दुर्भाग्य सौ भाग्य में बदल जाएगा। इस से आपके सभी दुखदर्द और कर्ज खत्म हो सकते हैं। बाबा काशी विश्वनात जी की कृपा से आपकी जिंदगी में महत्वपूर्ण बदलाव आने वाले हैं। हमने इस ज्योतिश कारेक्रम को ग्रह गोचर के आधार पर तैयार किया है और यह 110 पर 60 भविश्यवानी प्रदान करेगी। कृपया ज्योतिश कारेक्रम को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी। जय माता दी। लिखना ना भूले। माता रानी के आशीरवाद से आपके जीवन में बड़े बदलाव होंगे और आपकी समस्याओं का समाधान होगा। भगवान के इशारों पर चलना मुश्किल हो सकता है। लेकिन जो लोग ईश्वर के मार्ग पर चलते हैं उनका भाग्य बदल जाता है। भगवान स्पष्ट शब्दों में कहते हैं कि इनसान अपने अनुसार केवल वही करता है जो उसे पसंद है लेकिन वास्तव में जो होता है वह मेरे इरादे से ही होता है। इसलिए अगर आप मेरे अनुसार चलेंगे तो वही होगा जो आप चाहते हैं। चाहे आपकी परेशानी कितनी भी बड़ी हो भगवान उसे चुटकियों में समाप्त कर सकते हैं और समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। यही भगवान की कृपा और लीला है। और अब यह कृपा आपके ऊपर पढ़ने वाली है। यदि आप पुराने कर्ज और समस्याओं से मुक्ति पाना चाहते हैं और अपनी किस्मत को चमकाना चाहते हैं तो इस जोतिश कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखें इस जोतिश कार्यक्रम में मैं आपको बताऊंगा कि भगवान आपकी सुन क्यों नहीं है और जब भगवान आपकी नहीं सुनते तो आप क्या करें ता और भगवान की कृपा से आपको सभी सुख मिलेंगे। एक दिन और रात मिलाकर 48 घंटे होते हैं। और इनमें एक ऐसा समय आता है जब ब्रह्मांड के सभी दर्वाजे खुल जाते हैं। उस समय विशेश उपाय करने से आपकी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं। और सभी दे आपकी समस्याओं को समाप्त करने वाले हैं। बहुत से लोगों ने इस उपाय को करके अपने जीवन में बदलाव लाया है। आपकी समस्याओं के समाधान के लिए बताए गए उपाय को अपना कर आप भी अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। जिन जिन लोगों ने मेरे द्वारा बताये गए उपायों को अपनाया है, वे खुद मेरे पास आकर कह चुके हैं कि उन उपायों का लाब उन्हें चमतकारिक रूप से मिला, भले ही थोड़ा समय लगा, लेकिन जो मैंने कहा था, वैसा ही हुआ. यदि आप भी उन उपायों को जानना चाहते हैं और अपने जीवन में बदलाव लाना चाहते हैं, तो इस जियोतिश कार्यक्रम को अंत तक जरूर देखें. इस से आपकी किस्मत चमक जाएगी और आपकी सोई किस्मत जाग जाएगी. जियोतिश कार्यक्रम में अंत तक बने रहने से ही आपको पूरी जानकारी मिलेगी। अगर आप जयोतिश कार्यक्रम को पूरा नहीं देखेंगे तो आपको कुछ भी स्पष्ट नहीं होगा। जयोतिश कार्यक्रम के अंत में बताये गए उपाय को ध्यान से सुनिए। एक सुबह उठकर अपने दोनों हथेलियों को पांच बार रगड़े और फिर हथेलियों के तलवे देखें। दो पहले धर्ती माता को प्रणाम करें। फिर भगवान सूर्य देवता का स्मरण 3. हर रविवार सुबह सूर्य देवता को उगते, सूर्य के समय तांबे के लो से जल अर्पित करें। चार ध्यान रखें कि जल में लाल फूल डाले या लाल फूल नहीं होने पर कच्चा चावल भी डाले। भगवान सूर्य देवता को खाली जल नहीं अर्पित करना चाहि पांच इस प्रक्रिया को लगातार पांच से साथ रविवार तक करें इस उपाय से धीरे धीरे आपके जीवन में सुधार आएगा और समस्याएं दूर होने लगेंगी आगामी 48 घंटे में आपके जीवन में एक बड़ा बदलाव आने वाला है ये बदलाव इतना महत्वपूर्ण होगा कि आपको अपने पूरे मोहले में मिठाई बांटने का मन करेगा ग्रिह गोचर में होने वाले इस बदलाव के कारण आपकी किस्मत में अद्वितिय सुधार आएगा इस खुशखबरी के बाद आप भगवान को धन्यवाद कहेंगे अंदर ही अंदर आपको एहसास होगा कि आपकी किस्मत भी अच्छी थी लेकिन आपने बेवजह उसे दोश दिया भगवान ने सबको विशेश बनाया है लेकिन चमक वही है जो मेहनत करता है इश्वर ने सभी को एक अनोखा टैलेंट दिया है लेकिन कुछ लोग इसका सही उपियोग कर पाते हैं जबकि कुछ लोग भावनाओं में खो जाते हैं अगर आपको सोने की तरह चमकना है तो आपको आग की तरह जलना होगा एक कहावत के अनुसार जीवन बिना संघर्ष के आसान नहीं होता और कोई भी महान व्यक्ति बिना मेहनत के नहीं बनता जब तक आप पर हथोड़े की चोट न लगे तब तक पत्थर भी भगवान नहीं बनता आपकी मेहनत अब रंग लाने वाली है अगले 48 घंटे में आपके जीवन में एक बड़ा परिवर्तन होने वाला है जिससे आपके आस पडोस के लोग आपकी तारीफ करेंगे हमने आपके राशिफल को तयार करते समय ग्रह नक्षत्र और पंचांग की गणना का विशलेशन किया है इसलिए हम आपसे अनुरोध करते हैं कि इस जोतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देखें हम इस जोतिश कार्यक्रम को बहुत मेहनत से तयार करते हैं इसलिए कृपया एक लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय मातादी और हर हर महादेव जरूर लिखें जिससे ईश्वर का आशीरवाद आपके परिवार पर हमेशा बना रहे। आईए जानते हैं, अगले 48 घंटे में आपको कौन-कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है। भगवान शनिदेव के अनुसार आपको कई स्रोतों से धन लाब होगा। सबसे बड़ी खुशखबरी यह है कि आपके घर में किसी नन्हे महमान की किलकारी सुनाई दे सकती है, जिससे आप खुशी से मिठाई बाटने लगेंगे। यदि आप जमीन या प्रॉपर्टी के लेन देन में हैं, तो आपको लाब हो सकता है। व्यापारियों के लिए भी यह समय अच्छा है। रोजगार की तलाश कर रहे लोगों को भी अच्छी नौकरी मिल सकती है। लेकिन वह दुखी ही रहता है, क्योंकि वह अपनी स्वभाव नहीं बदलता। अगर आप अपना स्वभाव नहीं बदलेंगे, तो आप अपने जीवन में खुश नहीं रह पाएंगे। खुद को खुश रखना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। इसलिए अगर खुश चलना सीख जाते हैं, उन्हें किसी की भी आवश्यक्ता नहीं होती। अगले 48 घंटे में आपको समय का महत्व समझ में आएगा और आप जान पाएंगे कि किस समय पर कौन से कार्यकर ना आपके लिए फाइदेमंद होगा। अगर आप समय की कद्र नहीं करेंगे, तो समय आ बच्चा भी सबको चोर लगता है और अमीर के घर का कववा भी मोर जैसा नजर आता है, समझ में आ रहा है, तो कमेंट बॉक्स में जैमातादी जरूर लिखें।